हेलो फ्रेंड्स, टेंस के सीरीज में एक बार फिर से आपका स्वागत है फ्रेंड्स। पिछली वीडियो में हमने फ्यूचर परफेक्ट टेंस के जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स थे, जो फ्यूचर परफेक्ट टेंस की पहचान थी, अफर्मेटिव सेंटेंस को, नेगेटिव सेंटेंस को, यहाँ तक कि इंट्रोगेटिव के जो सेंटेंस थे, जो हमारा पहला टाइप था फ्रेंड्स, यस या फिर नो टाइप, ठीक है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस का हमने वो देख लिया था। आज हम बात करेंगे फ्रेंड्स इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस का। नेगेटिव सेंटेंस मतलब क्या, किसी भी सेंटेंस में नहीं शब्द आए, ठीक है, उसे क्या बोलेंगे हम, नेगेटिव सेंटेंस देखेंगे, जो कि यस या फिर no type. Yes no type की पहचान क्या है, जो सबसे आगे क्या होना चाहिए, क्या शब्द जो आता है, ठीक है, <coughs> हम उसकी बात करेंगे फ्रेंड्स। आइए देखते हैं कि किसी भी सेंटेंस को, किसी भी इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस को अगर वो फ्यूचर परफेक्ट टेंस में है, उसको से उसके सेंटेंस को हम लगाएंगे तो उसको जो लगाने का हमारा जो रूल्स होता है एक बार उसको देख लेते हैं फ्रेंड्स। हमारा जो रूल है, सबसे पहले क्या होगा, हमारा जो हेल्पिंग वर्ब है वो पहले आ जाएगा, ठीक है, विल या फिर शैल। हमारा हेल्पिंग वर्ब क्या है, हमने बात किया था पिछली वीडियो में कि will have हमारा क्या रहेगा, सिंगुलर के साथ रहेगा, और शैल have हमारा प्लूरल के साथ रहेगा, ठीक है। Will have <coughs> will या फिर शैल प्लस हमारा क्या रहेगा, सब्जेक्ट, ठीक है। ये आप ये <coughs> हमको याद करना मस्ट है, जब तक हमको ये रूल पता रहेंगे हम क्या करेंगे, किसी भी सेंटेंस को चाहे कितना भी बड़ा क्यों ना हो, हम उसको ईजी वे में लगा सकते हैं, ठीक है। Will have, will shall subject, negative sentence है फ्रेंड्स, तो क्या होगा, नॉट, उसके बाद क्या होगा, हैव, ठीक है, नॉट होगा फिर हैव होगा। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, have not कर देते हैं, जबकि नॉट होगा फिर हैव, ठीक है। उसके बाद क्या होगा हमारा, वर्ब का थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ठीक है। अदर वर्ड रहेगा तो हम यूज़ करेंगे, नहीं तो क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट के बाद हम सीधा क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। क्वेश्चन मार्क क्यों, क्योंकि हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंस है फ्रेंड्स, ठीक है। <coughs> आइए देखते हैं, सबसे पहले <coughs> एग्जाम्पल्स को लगाते हैं फ्रेंड्स। एग्जाम्पल सबसे पहले हमारा क्या है, विल या फिर शैल, ठीक है। तो सब्जेक्ट के ऊपर डिपेंड करता है, अगर वो सिंगुलर है तो क्या होगा हमारा will, plural है जैसे आई और वी आएगा हमारे, जैसे यहाँ पे सेंटेंस क्या है वी, ठीक है, तो वी के साथ क्या लगेगा, शैल। तो हम क्या करेंगे, क्या के नीचे शैल का यूज़ कर देंगे, ठीक है। तो शैल we, उसके बाद शैल हो गया, हमारा सब्जेक्ट क्या है, we. Negative sentence है फ्रेंड्स, क्या आया है, सेंटेंस not आया है, तो हम क्या लिखेंगे, not plus have, ठीक है, आपका यूज़ करेंगे। उसके बाद वर्ब हमारा क्या है, पकाना, तो cook, C double O K, verb का थर्ड फॉर्म है तो कुकड। क्या पकाना, अपना भोजन, तो हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, अपना भोजन, तो वी के साथ अपने का आवर, ठीक है। एक मिनट, we के साथ अपने क्या करेंगे हम फ्रेंड्स, we का आवर हम यूज़ करेंगे, ठीक है। तो अपना भोजन है तो our foods, ठीक है। हमारा क्या हो गया ऑब्जेक्ट, हमारा अदर वर्ड बचा है, अदर वर्ड क्या है, शाम को, ठीक है। तो शाम को क्या होगा यहाँ पे, एट इवनिंग, हमारा और कुछ नहीं बता, अदर वर्ड्स होके हमारा सेंटेंस खत्म हो गया। तो लास्ट में क्या लगाएंगे, क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन मार्क लगाने के बाद क्या होगा, हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। आइए दूसरा देखते हैं। दूसरा क्या है, वे लोग। हमारा सब्जेक्ट क्या है, वे लोग, तो क्या लिखेंगे, दे, ठीक है। दे में क्या लगेगा, सिर्फ आई और वी के साथ क्या लगता है फ्रेंड्स, शैल लगेगा। बाकी ही, सी, इट, यू और दे के साथ क्या लगता है, विल, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, will they, Negative sentence है तो नॉट, फिर उसके बाद हैव, ठीक है। उसके बाद क्या है हमारा वर्ब का थर्ड फॉर्म, रीड का थर्ड फॉर्म रीड ही होता है, ठीक है। उसके बाद हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, अपना किताब, तो अपने का दे के साथ अपने में देयर, ठीक है। किताब का बुक, क्या हो गया हमारा, बुक, ठीक है। हमारा क्या हो गया, यहाँ तक हो गया। अदर वर्ड देखेंगे है कि नहीं, तो हमारा क्या है, सुबह में हमारा अदर वर्ड है, ठीक है। तो हमारा अदर वर्ड क्या है, इन दी मॉर्निंग, ठीक है। हमारा क्या हो गया, सेंटेंस कंप्लीट। तो हम full stop, sorry question mark लगा के सेंटेंस को कंप्लीट कर देंगे फ्रेंड्स। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। एक और एग्जांपल्स देखते हैं। एग्जांपल्स में यहाँ पे सबसे पहले क्या है, मैं, तो हम क्या लिखेंगे, आई। तो मैंने बताया था आई और वी के साथ क्या लगता है, शैल, ठीक है। तो क्या आप लिखेंगे, शैल, ठीक है। शैल आई Negative sentence है तो नॉट प्लस हैव, ठीक है। नॉट प्लस हैव. वर्ब क्या है हमारा, गया, गया मतलब जाना का थर्ड फॉर्म गॉन हो गया, कहाँ पे, मार्केट, टू मार्केट, ठीक है, मार्केट हो गया। प्लस हमारा अदर वर्ड हम देखेंगे, अदर वर्ड है, ठीक है, कल है, तो हम क्या लिखेंगे, टुमारो, ठीक है। क्या लिख देंगे हम लास्ट में, क्वेश्चन मार्क, ठीक है। I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने मन से चार पांच एग्जांपल्स को फ्रेंड्स और लगाइए। इस ट्रिक के माध्यम से अगर ये आपको याद रहेगा तो सेंटेंस कितना भी बड़ा क्यों ना हो इस रूल से आराम से लग जाएगा, अगर वो इंट्रोगेटिव Negative Sentence है फ्यूचर परफेक्ट टेंस का, ठीक। Thank you friends.